नमस्कार मरुधर बुलिटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अश्विनी सुरुखी उत्तर प्रदेश आतंकवाद निरोधक दस्ता ने साइबर एकोनोमिक फ्रोड केस में तेलंगाना से प्रशांत पोटली नाम के आरोपी को गिरफतार किया है जबकि एक अन्या आरोपी अब्दुल रज्जाक अब्दुल नभी मैमन की महराश्रू में तलास चल रही है रज्जाक के घर पर ATS ने चापे मारी कर एहम दस्तावेज बरामत किये हैं लेकिन वो फरार होने में काम्याब रहा एक महा पहले गिरफतार तीम चाइनीज आरोपियों ने पूछताच में दोनों आरोपियों के नामुजागर किये थे रज्जाक वे प्रेशांत मिलकर गुरुग्राम में एक होटल का संचालन कर रहे थे और चाइनीज थगों को शरण दे रखी थी ATS अफसरों के मुताविक प्रेशान फोटली को तेलंगाना के विकारा बाद चनपद के मरपली थाना शेत्र के बुचन पली से गिरफतार किया गया है उसके घर से लाखों के साइबर एकोनोमिक फ्रोड केट से संबंधिस महत्वकूर्ण दस्तावी इस बरामत हुई है जिने टीम ने अपने कबजे में दिया है उसे ट्रांचिट रिमांड पर लेकर लखनाव लाया जा रहा है इससे पहले महराश्च्र के ठाने में अब्दुल रज्जाक अब्दुल नभी मेमन के घर भी छापा मारा गया तिकिन वो भागने में कामयाद भाया अब्दुल के घर से भी टीम ने दस्तावेज बरामत किये हैं दोनों के खिलाफ देश विरोधी गसी विदियो में शामिल होने के भी सब उत मिले हैं दोनों आरोपी चाइनीज ठगों से जुड़े हुए थी प्रिशान्त से एटीयस लखनाओ में पूछताश करेगी संभावना है कि आब इस गिरों के बारे में और एहम जानकारियां सामने आएंगी बताने कि इस अफ्रोड केस का 17 जन्वरी को खुलासा हुआ था इसके बाद नोईडा सी चीनी नागरी के टेंग ली और जू जुमपी और जुलाही की गिरफतारी की